अस्सलाम वालेकुम आज हम आपको चिकन Chowmein की रेसिपी सिखाएंगे। Chowmein बनाने के लिए जिन अज्जा की ज़रूरत है, उसमें एग नूडल्स दो पैकेट, चिकन आधा किलो, अंडे तीन अदद, चॉप की हुई गाजरें एक कप, चॉप की हुई शिमला मिर्च एक कप, चॉप की हुई बंद गोभी दो कप, चॉप की हुई स्प्रिंग ऑनियन एक कप, सुर्ख मिर्च कुटी हुई एक टेबल स्पून, काले मिर्च कुटी हुई या पिसी हुई एक टेबल स्पून, नमक डेढ़ टेबल स्पून या हस्ब ज़ायका, चिली सॉस तीन टेबल स्पून, सोया सॉस तीन टेबल स्पून, विनेगर तीन टेबल स्पून, टमाटो केचप तीन टेबल स्पून, चिली गार्लिक सॉस तीन टेबल स्पून, लहसुन चॉप किया हुआ पाँच से छः जवे, ऑयल हाफ कप। बनाने का तरीका, सबसे पहले एक कढ़ाई में ऑयल डालें। अब इसमें लहसुन को डाल के फ्राई करना शुरू करें। जब लहसुन फ्राई हो जाए और उसकी खुशबू आने लगे तो अब इसमें चिकन को डाल दें। चिकन को डाल के अच्छी तरीके से फ्राई करें। जब चिकन अपना कलर चेंज कर दे, जब चिकन अपना कलर चेंज करने लगे तो इसमें नमक, कोटी लाल मिर्च और काली मिर्च डाल के इसको अच्छी तरीके से फ्राई करें। साथ ही थोड़ा सा पानी शामिल कर दें ताकि मसाला जले ना। अब इसके बाद इसमें सबसे पहले चिली सॉस, सोया सॉस और विनेगर और केचप डाल के अच्छी तरीके से इसको फ्राई करें। जब ये बिल्कुल खुश्क होने लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करके चिकन को थोड़ी देर के लिए ढक कर रख दें ताकि चिकन गल जाए। अब इसके बाद एक चमचा लेकर अच्छी तरीके से चिकन को हल्का हल्का सा प्रेस करके अलहदा अलहदा कर लें ताकि चिकन का रेशा अलहदा अलहदा हो जाए। अब चिकन खुश्क हो जाए, अब चिकन खुश्क होने लगे तो इसमें सबसे पहले गाजरें डालें। इसको दो से तीन मिनट अच्छी तरीके से फ्राई करें। इसके बाद इसमें शिमला मिर्च डाल के फ्राई करें और फिर बंद गोभी। जब बंद गोभी भी अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए तो अब इसमें आप बचा हुआ चिली गार्लिक सॉस भी शामिल कर दें। एक देगची में पानी फुल करके रखें और उसमें एग नूडल्स को खोल के डाल दें।
कोशिश करें कि दरमियान से एग नूडल्स को ब्रेक करके फिर पानी में शामिल कर दें ताकि आपके लिए कोई मुश्किल ना हो। याद रहे कि जब पानी के अंदर बॉयल आने लगे तो उस वक्त आपने ये सवैयाँ इसमें शामिल करनी है। साथ ही साथ आप उसमें एक टेबल स्पून या दो टेबल स्पून ऑयल डाल दें और चुटकी भर हल्दी डाल दें। इससे उनका कलर बहुत खूबसूरत आएगा। छः से सात मिनट के अंदर सवैयाँ बॉयल हो जाएंगी। एक कांटे से सवैयों को उठा के चेक करें कि वो गल गई हैं। याद रहे उसके अंदर की सख्ती ख़त्म होनी चाहिए, बिल्कुल सवैयाँ नरम नहीं होनी चाहिए, वरना जब आप कुकिंग करेंगे तो वो बिल्कुल मेल्ट मेल्ट सी हो जाएंगी। अब आपने जैसे ही सवैयाँ गल गई इसको फ़िल्टर करना है और फ़िल्टर करते ही इसको फ़ौरन इस टाइम पर उस कढ़ाई में शामिल कर दें जिसमें आप सारी सब्जियां फ्राई कर रहे थे। अब इसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करें आपस में। नूडल्स मिक्स करने के बाद याद रहे कि आप इसको दो चमचों से अगर मिक्स करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और नूडल्स अच्छी तरह से मिक्सिंग होंगे। इसके बाद दो से तीन अंडों को अलहदा अलहदा फेंट कर नमक काली मिर्च शामिल करके फ्राई कर लीजिएगा और उसको भी श्रेड करके इस Chowmein में लास्ट में मिला दें। मिलाने के बाद स्प्रिंग ऑनियंस उनको ऊपर छिड़क दें। इस टाइम पर इसमें चेक करके देखें कि नमक सही है या कम है। अगर आप थोड़ा नमक उठता हुआ खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा नमक आप शामिल कर सकते हैं। याद रहे कि इसको बनाने का एक तरीका और है कि आपने चिकन जो है नमक और काली मिर्च में डालकर बॉईल करने रख दिया। जब नमक और काली मिर्च से चिकन अच्छी तरीके से बॉईल हो जाए तो आप चिकन को उस वक्त निकालें जब उसका पूरा पानी खुश्क होने पर आ जाए और लास्ट में थोड़ी सी उसकी ग्रेवी रह जाए। आपने बोटियां निकाल कर उसको श्रेड कर लेना है और वो जो बची हुई यखनी है उसको Chowmein में शामिल कर दीजिएगा। और इसी तरीके से अंडों को भी फ्राई करके श्रेड करके लास्ट में मिलाइएगा। लेकिन जब आप इस तरीके से चिकन को श्रेड करेंगे तो आपने क्या करना है कि लास्ट में चिकन और अंडे को मिक्स करना है, क्योंकि अगर आपने स्टार्ट में मिक्स कर दिया तो और एक साथ मिक्स कर दिया तो वो एक ही जगह पर रह जाएगा और मिक्सिंग सही से नहीं होगा। तो आपने क्या करना है कि थोड़ा सा चिकन और अंडे को उसके ऊपर फैला के इसको दोनों चमचों से अच्छी तरह से हिलाना है। जब वो मिक्स हो जाए तो मज़ीद बचा हुआ चिकन और अंडा शामिल करके फिर उसको दोनों चमचों से मिक्स करें।
इस तरह से Chowmein आपका तैयार हो जाएगा। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। अगली रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।